नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए ऐसे क्वेश्चन लेकर के आऊंगा जो परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, जिन्हें हम कहते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ध्यान रखिएगा, आज का हमारा टॉपिक रहेगा ऐसे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो परीक्षा में बहुत ही विशेष होंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार हुए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्कृष्ट और उत्तम अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से आप लोग संपर्क करिएगा। उसके लिए आपको करना क्या होगा, जिस वीडियो से आप मुझे देख पा रहे हैं उसी के नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। ध्यान रखिएगा, आज की हमारी जो क्लास है, आज हम लोग क्लास पर चलेंगे। आज हमारी क्लास है कक्षा नौवीं Sanskrit Lohitula, most important question. ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे, जो महत्वपूर्ण प्रश्नों की हमारी श्रेणी में आते हैं। ठीक, चलिए हम प्रत्येक पाठ में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को कर रहे हैं। ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आपके नंबर बहुत जल्दी दे करके जाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो पहले प्रश्न पर हम चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है स्क्रीन पर, लिखा है ताम चा कस्यचित ग्रहे, ताम चा कस्यचित ग्रहे डॉट डॉट डॉट, अत्र ताम सर्वनाम पदम कस्यैः प्रयुक्तम। लिखा हुआ है ताम चा वह, और वह किसके घर में, और वह किसके घर में, अत्र ताम सर्वनाम पदम, जो यहां पर ताम सर्वनाम पद किया गया है प्रयोग, कस्यै माने किसके लिए, प्रयुक्त माने किया गया है, किसके लिए प्रयोग किया गया है। अच्छा, तो ये बताइए, किसी के घर में कोई चीज आपकी धरोहर के रूप में रखने के लिए दी गई थी, क्या चीज दी गई थी वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। अच्छा, ये बताएं कि जब वह अपने देश को छोड़ करके दूसरे देश में जा रहा था तो उसने कोई चीज़ किसी सेठ के यहाँ पर रखी थी, वो क्या चीज़ थी आप मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में दें और वीडियो को लाइक करते जाइएगा। ठीक, ये उसी के लिए ताम सर्वनाम प्रयोग किया गया है। यहाँ पर ऐसा देखिएगा, यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है बणिक पुत्रा, वो बणिक पुत्राय बणिक पुत्र के लिए, जीर्ण धनाय जीर्ण धन के लिए, तुलायई माने तुला तराजू के लिए, और तुलायाह माने तराजू का के की। तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे आंसर आपका क्या होगा। यहां पर किसी के घर में कुछ रखने के लिए केवल यहां पर ना तो बनिए के पुत्र को दिया गया है और ना ही जीर्ण धन खुद रखा, यहां पर तो तराजू को रखा गया है। लेकिन अब यहां पर आपका फिफ्टी फिफ्टी लाइफ लाइन लग जाएगी। ठीक, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे तुलायई और तुलायाह लिखा हुआ है, लेकिन किसके लिए? तराजू के लिए। तो के लिए का चिन्ह आपका चतुर्थी का है, तो चतुर्थी जिस विभक्ति में होगी वही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए पहला इसमें हमारा ग नंबर का आंसर होगा तुलायई, क्योंकि ये चतुर्थी विभक्ति का रूप है और चतुर्थी विभक्ति का अर्थ निकलेगा तराजू के लिए। तो ताम शब्द यहाँ तराजू के लिए प्रयोग किया गया है। ध्यान रखिएगा, पहले प्रश्न का पहला हमारा आंसर जो होगा वो होगा ग नंबर। कितने लोगों का सही हो गया है वो भी आप लोग मुझे बता सकते हैं जल्दी से। लौहतुला हमारा पाठ चल रहा है और पाठ के हम लोग मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। तो दूसरे नंबर का प्रश्न हमारा रहेगा स्वपराक्रमेण इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। अपने पराक्रम से, अपने पराक्रम से या अपने पराक्रम के द्वारा, इत्यर्थे इस अर्थ के लिए किम माने कौन सा और किम माने क्या और पदम माने पद को प्रयुक्तम माने प्रयोग किया गया है। तो यहां पर अपने पराक्रम से, अपने पराक्रम से मतलब अपनी वीरता के द्वारा, अपनी वीरता के द्वारा, अपने वैभव के द्वारा जो व्यक्ति जहां पर मान सम्मान प्रतिष्ठा कायम रखता है और अगर उसकी मान प्रतिष्ठा वहां से कम हो जाए तो फिर उसको वहां नहीं रहना चाहिए, ऐसा इस श्लोक में बात की गई थी। पाठ में यह बताया गया है कि वह पुरुष अधम है, नीच है, जो अपने मान सम्मान और वैभव यश को नष्ट हो जाने के बाद फिर भी वहीं रहता है, तो वह व्यक्ति क्या है? वह व्यक्ति नीच है। तो इत्यर्थ इस अर्थ के लिए स्वपराक्रमण अर्थ के लिए यहां पर कौन सा शब्द प्रयोग किया गया है? उपार्जिता अर्जित करने के लिए, अधिष्ठाने मतलब स्थान में, और स्ववीर्यता माने अपनी वीरता का, और श्रेष्ठिना माने सेठ का। ठीक, तो यहां पर आप लोग जल्दी से मुझे आंसर दीजिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्वपराक्रम का मतलब हो, स्वपराक्रमण का मतलब होता है अपनी वीरता, स्ववीर्यता, ध्यान रखिएगा। तो यहां पर वीर, अपनी वीरता के कारण और अपने पराक्रम के कारण, ठीक, यहां पर अर्थ के लिए दोनों सटीक अर्थ हमारे ये हो जाएंगे। पहले इसका दूसरे नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा हमारा गा नंबर का आंसर। कौन सा आंसर हो जाएगा? गा नंबर का आंसर होगा, और जो हमारे लिए बिल्कुल सबसे सटीक आंसर होगा। तीसरा हमारा आंसर होगा, तीसरा प्रश्न होगा हमारा आसीत। आसीत हमारा लंग लकार का रूप है और इसका मतलब होता है था, थी, थे। अर्थ निकलेगा था, थी, थे, ध्यान रखें। तो था अर्थ निकलेगा इति क्रियापदश, इस क्रियापद का कर्तृपद किम माने क्या, इसका कर्ता कौन है, ये किसके लिए प्रयोग किया गया है, ध्यान रखें। तो किसके लिए प्रयोग किया गया है, तो सबसे पहले ही लाइन में लिखा हुआ है कि कस, कस्मिंचित अधिष्ठाने एकः जीर्ण धना नाम का आशीत। जीर्ण धन नाम का एक कौन था, बणिए का पुत्र था। तो आसीत, तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कहीं जीर्ण धन लिखा हुआ है क्या? जीर्ण धन लिखा है क्या? जीर्ण धन अधिष्ठाने कस्मिंचित और नाम। तो यहाँ कर्ता तो केवल और केवल जीर्ण धन ही है। कर्ता कौन है यहाँ पर? जीर्ण धन। तो यहाँ आंसर भी आपका क्या हो जाएगा? जीर्ण धन ही होगा। ठीक, चलिए प्रश्न क्रमांक हम तीसरे के बाद प्रश्न क्रमांक चार पर चलेंगे, जिसमें लिखा हुआ है हमारा गत्वा। गत्वा इति पदस्य विलोम पदम किम। गत्वा में गम धातु है और कित्वा प्रत्यय लगा करके गत्वा बना हुआ है जाकर। ठीक, तो यहां पर गत्वा इस पद का हमें क्या कर लेना है? विलोम पद, अपोजिट वर्ण निकालना है, बिल्कुल जस्ट विपरीत, विपरीत पद निकालेंगे। तो यहाँ गंतुम का मतलब जाने से, तो गंतुम जाने के लिए, आगत्य माने आकर और गत्वा माने जाकर, प्रस्थिता माने प्रस्थान करता है, नास्ति माने नहीं है। ठीक, तो यहां पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में आप लोग देते जाइएगा और आंसर आपका खा नंबर का सही होगा। इसमें आप लोग आंसर जल्दी से जल्दी से आप लोग आंसर देते जाए। ठीक, प्रश्न क्रमांक चार के बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक पांच पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक पांच रहेगा नास्ति दोषात्ते। नास्ति दोषात्ते अत्र ते सर्वनाम पदम कस्य कृते प्रयुक्तम। ठीक, नास्ति दोषा ते, इसका अर्थ होता है नहीं है दोष तुम्हारा, नहीं है दोष तुम्हारा। तो यहां पर ते आया हुआ है जो सर्वनाम पद है और युष्मद का वैकल्पिक रूप है। ध्यान रखिएगा, इस युष्मद और अस्मद के आप लोगों ने रूप देखे होंगे, तो युष्मद शब्द का ये वैकल्पिक रूप लगा हुआ है और इसमें सर्वनाम पद पूछा गया है कि ये किसके लिए प्रयोग किया गया है, कस्य कृते प्रयुक्तम, किसके अर्थ में प्रयोग किया गया है। तो निश्चित है कि जब वह व्यापारी, जब वह जीर्ण धन लौट कर के आया तो उसने कहा कि तुम्हारी चूह, तुम्हारी तराजू के तो कौन खा गए? चूहे खा गए। चूहों के द्वारा तुम्हारी तराजू को क्या कर लिया गया है? भक्षण कर लिया गया है, खा लिया गया है। तो फिर वहां पर वो कहता है कि नास्ति दोषाते अत्र नास्ति दोषाते, यहां पर तुम्हारा दोष नहीं है ये, और यह संसार शाश्वत अस्ति, यह संसार ऐसा है, यह संसार ऐसा ही है। ठीक, इसमें सब कुछ, कुछ भी असंभव नहीं है, सब कुछ हो सकता है। ऐसा वो जीर्णधन किससे कहता है? व्यापारी से। तो ते शब्द किसके लिए आया है? व्यापारी के लिए। तो श्रेष्ठी, श्रेष्ठिना, जीर्णधनाय, जीर्णधनश किसके लिए प्रयोग किया गया है? इसमें तुम्हारा दोष नहीं है। किसके, किस कृत्य प्रयोग, कस्य कृत्य प्रयुक्तम? तो श्रेष्ठिना, कस्य लगा हुआ है षष्ठी विभक्ति, तो षष्ठी विभक्ति का श्रेष्ठिना लग जाएगा, लग जाएगा। और श्रेष्ठिना रूप चलेंगे, आपको ध्यान रखना, जैसे बनता है आपका हरे है हरे षष्ठी विभक्ति में, वैसे ही श्रेष्ठ, श्रेष्ठ शब्द के श्रेष्ठ से बन जाएगा और श्रेष्ठिना षष्ठी विभक्ति। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक पांच के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक छह पर। प्रश्न क्रमांक छह हमारा जो रहेगा सह सह इति पदस्य पर्याय पदम किम। सह शब्द का पर्याय पद क्या है, सह का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ये जानना है, फिर हम उसी के समान एक दूसरा अर्थ निकाल पाएंगे। तो सह का मतलब होता है साथ, सह सह का मतलब साथ। अब इसमें आप क्या करते हैं, सह साकम समम सार्धम, ये आप इनका मतलब क्या होता है, साथ में चलना, साथ में। तो सार्धम शब्द आया हुआ है, शाश्वतम आया है, परमम आया हुआ है, वत्स आया है। तो सार्धम का मतलब साथ होता है, शाश्वत शाश्वत का मतलब होता है कि यह संसार ऐसा ही है, शाश्वत है, ठीक। और परम का मतलब होता है श्रेष्ठ, और वत्स का मतलब होता है पुत्र। ध्यान रखें, तो सह शब्द का मतलब होता है साथ। तो इसके लिए एक शब्द आया हुआ है हमारा इसमें सार्धम, जो हमारा आंसर सही करेगा। तो पहला नंबर आंसर सही होगा, सह का पर्यायवाची शब्द होगा सार्धम। और आप सह के साथ में साकम भी लगा सकते हैं, साकम भी लगा सकते हैं। अगर ऑप्शन में आता है तो आपको सार्धम लगाना पड़ेगा। अपने मन से लिखने के लिए आता है कि साकम सह शब्द के पर्यायवाची लिखिए, तो आप लिख सकते हैं साकम, सह साकम, समम, समम, सार्धम, ये आप लिख सकते हैं, इतने सारे। ध्यान रखें, ये आप सारे शब्द लिख सकते हैं। आगे हमारा अगला प्रश्न रहेगा प्रश्न क्रमांक छह के बाद प्रश्न क्रमांक सात। प्रश्न क्रमांक सात हमारा क्या कहता है, गमिष्यामि इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किम। गमिष्यामि मतलब होता है जाऊंगा, ठीक। गा गे गी लिट लकार भविष्य काल की बात कर रहे हैं, तो गमिष्यामि। अब यहां पर गमिष्यति, गमिष्यतः, गमिष्यन्ति, गमिष्यसि, गमिष्यतः, गमिष्यत, गमिष्यामि, गमिष्यावः, गमिष्यामः। तो गमिष्यामि उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया लगी हुई है, उसी क्रिया के आधार पर इसका कर्तृपद क्या हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। परम अहम, परमहम नद्याम अहम स्नानार्थम। तो आपको मैं बता दूं कि अहम, आवाम, अहम, त्वम, शह, शह, ये आपके सर्वनाम होते हैं। तो एक वचन के लिए ये प्रयोग किए जाते हैं। यहां पर आएगा आपका गमिष्यति, यहां आएगा आपका गमिष्यसि, यहां आएगा गमिष्यामि। तो अहम के साथ में गमिष्यामि लगेगा, ध्यान रखिएगा। आप लोगों ने देखा होगा कि क्रिया रूप जब चलते हैं, क्रिया रूप तो प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष में, ए, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष में चलते हैं। तीन पुरुषों में और तीन वचनों में चलते हैं। तो उत्तम पुरुष का अहम करता रहेगा, जो यहां पर ऑप्शन में आपको दिख रहा होगा, ध्यान रखिएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अहम, अहम गमिष्यामि। ध्यान रखें, मैं जाऊंगा, मैं जाऊंगा।
ऐसा आपका अर्थ निकलेगा, अहम गमिष्यामि, अहम गमिष्यामि हो जाएगा कि नहीं। चलिए अब यहां पर मैं बात करूंगा आगे, आगे देखें इसमें क्या लिखा हुआ है आपका प्रश्न क्रमांक सात के बाद प्रश्न क्रमांक आठ। प्रश्न क्रमांक आठ में लिखा है अनावृत्य, अनावृत्त इति पदस्य विलोम पदम किम। अनावृत्त, अनावृत्त, आवृत का मतलब होता है ढकना, ढका हुआ, आच्छादित कर देना, ठीक। और इति पदस्य, इस पद का विलोम पद, अब जब इसका मतलब होता है बिना ढका हुआ, अनावृत का मतलब क्या होता है बिना ढका हुआ, आवृत का मतलब ढका हुआ, लेकिन अनावृत का मतलब बिना ढका हुआ। तो यहां पर अब बिना ढका हुआ का ढका हुआ लगाना है, तो जो मतलब आवरण, आवरण जिससे बना दिया हो, तो आच्छाद्य, सत्वरम, प्रक्षिप और प्रेषय, ठीक। तो तीनों चारों के अर्थ देख लीजिए। आच्छाद्य का मतलब होता है ढकना, और सत्वरम का मतलब शीघ्रता से, प्रक्षिप्त माने छिपा करके, प्रेषय माने प्रेषित करना, भेजना। ध्यान रखें। तो अनावृत्त का विलोम पद यहां पर हो जाएगा क्या, आच्छाद्य। आच्छाद्य का मतलब होता है ढका हुआ और अनावृत्त का मतलब होता है बिना ढका हुआ। समझ में आ गया। प्रश्न क्रमांक आठ के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक नौ पर। प्रश्न क्रमांक नौ आपका दिया हुआ है सेना, सेना, सेना बालम न नयति अत्र कर्तृपदम किम, मतलब बाज के द्वारा बालक को नहीं ले जाया जाता, नहीं ले जाया जाता है, बाज के द्वारा नहीं ले जाया जा सकता। अब यहां पर वहां पे यहां पर बनाया है बाज, बाज मतलब सेहन। अब यहां पर कर्तृपदम पूछा गया है, बालक को, तो कर्ता ने कर्म को, तो कर्म में द्वितीय विभक्ति लगी हुई है और कर्ता में प्रथमा विभक्ति, और नयति हमारा नयति नयता नयंती बनेगा, नी धातु है ले जाने के अर्थ में। तो यहां पर कौन सा हो जाएगा आपका कर्ता, सेना बालम नयति ना। जल्दी से मुझे बताइए, जैसे मान के चलिए यहां पर लिखा हुआ है राम फल लाता है, लाता है, तो यहां पर कौन फल लाता है, राम फल लाता है, तो यहां कर्ता कौन है, जल्दी से बताएं। यहां कर्ता राम है, राम है तो बाज के द्वारा बालक को, बालक को नहीं लाया जाता, ठीक, या नहीं ले जाया जाता, नहीं ले जाया जाता, तो किसके द्वारा, सेन, सेना, सेना मतलब बाज, बाज के द्वारा। तो वही करता है जो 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 वाक्य में मुख्य काम करे, पूरे वाक्य में जिसकी मुख्य रूप से विशेषता मानी जाती है वह कर्तृपद अर्थात कर्ता कहलाता है। ध्यान रखिएगा। तो यहां पर प्रश्न क्रमांक 9 के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक 10 पर। प्रश्न क्रमांक 10 हमारा दिया हुआ है, लिखा है कलहम कुर्वन्तौ, कलहम कुर्वन्तौ इत्यर्थे किम पदम प्रयुक्तम। कलहम माने झगड़ा, कलहम का मतलब विवाद, कलहम का मतलब लड़ाई, और कुर्वन्तौ माने यहाँ द्विवचनांत रूप लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा। तो दोनों क्या करते करने लगे, कुर्वन्तौ कलहम झगड़ा करने लगे, इत्यर्थे कलहम कुर्वन्तौ इत्यर्थे, इस अर्थ के लिए किम पदम प्रयुक्तम, कौन सा यहाँ पर प्रयोग, वो कौन सा पद प्रयोग किया गया है हमारे पाठ में। तो कलहम कुर्वन्तौ तो प्रयोग किया नहीं गया है। तो आपने देखा होगा कि जब वो आया है कहाँ से, वो अपने बालक को, उसके बालक को गुफा में छिपा करके, तो वहां से दोनों फिर क्या करने लगे, विवाद करने लगे और राजकुलम, राजकुल राज दरबार में पहुंचते हैं। तो वहां शब्द आया हुआ है विवद मानव, विवद मानव शब्द आया हुआ है। तो यहां पर इस अर्थ के लिए तो यही प्रयोग किया गया है, ठीक। तो द्वापि तारस्वरेण विवद मानव प्रोवाचा। आपने क्या आंसर लगाया है मुझे जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक। और अपने आंसर को मैच करते जाना है, ध्यान रखिएगा। आप लोग मैच करते जाएंगे जिससे कि आपको बहुत सारे प्रश्न आगे से भी पीछे से भी इनकी सारी चीजें मिलती जाएंगी। इत्यर्थे मतलब इस अर्थ में, दो अपौ, दो अपि माने होता है दोनों भी। तारस्वरण का मतलब होता है ऊंचे स्वर से या ऊंचे स्वर के द्वारा। इनके अर्थ भी आप लोगों को इसलिए बताते जा रहे हैं ताकि एक प्रश्न के साथ चार प्रश्नों को हम लोग पढ़ सकें। प्रोवाच का मतलब कहना और विवद मानव का मतलब आपको पता है झगड़ा करना। दोनों क्या करने लगे, झगड़ा करने लगे। प्रश्न क्रमांक 10 के बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक किस पर चलेंगे, 11 नंबर पर चलेंगे। और लिखा हुआ है मे तुलाम अत्र मे सर्वनाम पदम कस्मै प्रयुक्तम। मे तुलाम मेरी तराजू को, मेरी तराजू को, अत्र माने यहां, मे माने मेरी, और सर्वनाम पदम, मे सर्वनाम पद, ये सर्वनाम पद है जो अस्मद में रूप आता है, अस्मद का वैकल्पिक रूप लगा हुआ है। कस्मई माने किसके लिए और प्रयुक्तम माने प्रयोग किया गया है। यहां पर मे सर्वनाम पद किसके लिए प्रयोग किया गया है, तो ये निश्चित है कि किसने कहा था, तराजू किसकी थी, जल्दी से बताएं, बनिए की पुत्र की थी कि बनिया की थी कि जीर्ण धन की थी, जल्दी से बताएं। श्रेय सेठ की थी, सेठ माने व्यापारी श्रेष्ठिना, और या उसके पुत्र की ना धनदेव की थी कि या उसके बनिए के पुत्र जीर्ण धन की थी, किसकी थी, जीर्ण धनाय, जीर्ण धनस, जीर्ण धना या बणिक पुत्रा, जल्दी से मुझे बताएं। तो कसमई शब्द लगा हुआ है, चतुर्थी विभक्ति देख लेना, वही आपका आंसर हो जाएगा।
जीर्ण धनाय, वैसे तो जीर्ण धन सब में लगे हुए हैं, सब में जीर्ण धन नाम दिया हुआ है, लेकिन चतुर्थी विभक्ति जिसमें होगी, आपने कैसे पता लगाया, सवाल ये उठ रहा होगा। कई लोग तो समझ गए होंगे और लेकिन कई लोग ये हमारे सोच रहे होंगे कि ये इसमें चतुर्थी विभक्ति कैसे आपने मान ली, है ना, क्योंकि जब हमें रूप नहीं आते हैं तो ऐसे प्रश्न उठते हैं। तो आपने देखा होगा आपका रूप बनता है रामः, रामम, रामेण, रामाय, रामात, रामस्य, रामे दिया हुआ है। अब यहां पर बनेगा आपका जीर्ण धना, जीर्ण धनम, जीर्ण धनम, जीर्ण धनेन, जीर्ण धनाय, जीर्ण धनात्, जीर्ण धनस्य, जीर्ण धने, जीर्ण धने। आप देख पा रहे होंगे यहां पर जीर्ण धनाय चतुर्थी विभक्ति में प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी लगा हुआ है। तो देखिए यहां पर चतुर्थी विभक्ति में जीर्ण धनाय लगा हुआ है और जीर्ण धनाय वहां पर भी है। चतुर्थी विभक्ति है इसलिए यहां पर आपका क्या हो जाएगा, जीर्ण धनाय। प्रश्न क्रमांक 11 के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक 12 पर। हमारा द्वादश नंबर का प्रश्न होगा और द्वादश नंबर के प्रश्न में दिया हुआ है विवद मानव, विवद मानव इति पदस्य विशेष पदम किम। विवद मानव इस पद का विशेष पद क्या है? ये तो विशेषण है। विवद मानव माने विवाद तो हुआ, दो लोगों में हुआ, लेकिन इसका विशेष पद क्या है, किसमें ये विवाद हुआ? दो अपि तौ गतौ राजकुलम। तो जल्दी से बताएं मुझे, तौ विवद मानव हो जाएगा कि द्वापि हो जाएगा? दोनों भी क्या करने लगे, एक दूसरे से झगड़ा करने लगे कि तौ तौ होगा, क्योंकि द्विवचनांत रूप है ते सह तौ ते, वह वह दोनों, सह माने वह, और तौ तौ का मतलब होता है वह दोनों, वह दोनों, और ते का मतलब होता है वे सब।
या वह सब, ऐसा अर्थ निकलेगा। तो तौ शब्द में वह दोनों विवद मानव माने झगड़ा करने लगे, तो वह दोनों झगड़ा करने लगे, तो तौ हमारा यहां पर विशेष पद हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक, ये भी लेकिन हमारा सर्वनाम पद है, ये सर्वनाम पद है, ठीक, लेकिन यहाँ विशेष की भूमिका निभा रहा है, क्योंकि जब वाक्य में जो मुख्य होता है वही विशेष कहलाता है। प्रश्न क्रमांक बारह के बाद प्रश्न क्रमांक तेरह पर चलेंगे और प्रश्न क्रमांक तेरह होगा हमारा क्या कि किम सेना शिशु हर्तुम समर्था भवति, किम सेना शिशु हर्तुम समर्था भवति, अस्मिन् वाक्ये कर्तृपदम किम। क्या बाज के द्वारा शिशु को हरने, बाज के द्वारा नहीं, क्या क्या शिशु बाज के द्वारा हरने में या हरण करने में समर्थ होता है, समर्थ होता है। तो किम माने क्या, सेना माने बाज के द्वारा, शिशु माने शिशु को या बच्चे को या बालक को, हर तुम माने हरण करने के लिए, समर्था माने समर्थ हो, और भवति भवता भवंती लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है तो होता है। भू धातु होने के अर्थ में होती है, भू सत्तायाम धातु है। समर्था में प्रथमा का एक वचन है, ह्री धातु है, तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है। शिशु शिशुम शिशुना शिशुवे, तो शिशुम में द्वितीय विभक्ति लगी है, सेना में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है, और किम माने क्या, ठीक, क्या सेना मतलब क्या बालक किसके द्वारा, यहां पर बाज के द्वारा, तो बाज यहां पर करण कारक तृतीया का काम कर रहा है, साधन का काम कर रहा है। हर तुम समर्था भवती, हरने में समर्थ होता है कौन, तो सेन बाज के द्वारा शिशु को, किम सेना शिशु, यहाँ शिशुम हरतुम भवती, ये हमारी हरण हो जाएगा क्रिया, भवती हो जाएगी क्रिया शिशु को, और सेना, तो यहाँ पर हमारा साधन का काम कौन कर रहा है, सेन, बाज कर रहा है, तो वही हमारा मुख्य हो जाएगा, इसमें कर्तृपद की भूमिका निभाएगा, ध्यान रखिएगा। तो इस वाक्य में कर्ता कौन है, बाज। बाज के द्वारा बा, बाज के द्वारा ही बालक को चुराया जा रहा है, तो साधन का काम भी वही कर रहा है, और उसी के द्वारा बा, बालक को क्या किया जा रहा है, हरण किया जा रहा है। तो पूरे वाक्य में यहाँ पर बाज ही हमारा क्या हो जाएगा, कर्तृपद हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक तेरह के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक चौदह पर। प्रश्न क्रमांक चौदह जो हमारा होगा, ध्यान से देखें, लिखा हुआ है अभिहितम इति पदस्य का अर्थ। अभिहितम का मतलब क्या होता है, अभिहितम पद का हितकारी, हितकारी, अहितम और कथितम और विहितम। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि इस पद का अर्थ पूछा गया है, हितकारी होगा कि बिना हितकारी होगा कि कहा गया है, या विहितम जानकारी करने वाला है। तो अभिहितम का मतलब कथितम, कहा गया है, ध्यान रखें अभिहितम का मतलब कथितम।
अहित और हित से मतलब नहीं है, अभिहितम, अभि उपसर्ग हित में अभि अभि उपसर्ग लग जाने पर कहने के अर्थ में हमारा अर्थ मिलेगा और इस पद का अर्थ हो जाएगा कथितम। प्रश्न क्रमांक चौदह के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक पंद्रह पर। ध्यान रखिएगा, प्रश्न क्रमांक पंद्रह होगा शिशु इति पदस्य विशेषण पदम किम। शिशु इस पद का विशेषण पद क्या है, शिशु पद का विशेषण पद क्या है। पूरे चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको मालूम चलेगा कि अब इसमें विशेषण पूछा गया, शिशु की विशेषता क्या है। तो अपहरण किया गया है, अपहर्तः, अनेन, सेनेन और पश्यतः। ठीक, तो जल्दी से बताइए मुझे शिशु का विशेषण पद क्या है। शिशु शिशु को क्या किया गया है, अपहरण किया गया था। शिशु के साथ एक ही घटना यहाँ पर घटी है, या फिर यहाँ पर वो प्रहष्ट मना होता तो प्रसन्न मन से वो जब गया था तो वो भी वहां विशेषण है उसका, किसका, बालक का। लेकिन यहाँ प्रहष्ट मना कहीं है नहीं है, प्रसन्नता के लिए कोई बात नहीं की गई, तो अपहरण ही, अपहृत ही हो जाएगा विशेषण पद किसका, शिशु का। शिशु में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है, ध्यान रखें। प्रश्न क्रमांक पंद्रह के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक सोलह पर। प्रश्न क्रमांक सोलह होगा अनृतम। अनृतम इति पदस्य विलोम पदम किम। अनृतम इस पद का विलोम पद क्या है। ठीक, तो यहां पर आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है अभिहितम, प्रोचु, संशय और सत्यम। अनृतम का मतलब होता है असत्य। ठीक, तो यहां पर विलोम पद क्या हो जाएगा, अभिहितम हो जाएगा क्या, या प्रोचु, ये भी हमारा कहना है। अभिहितम मतलब भी कहना होता है, प्रोचु माने भी कहना होता है, संशय माने संशय करना है, संदेह करना है, और सत्यम का मतलब होता है सत्य। तो यहां पर देखिए अनृतम का मतलब असत्य और सत्यम का मतलब सत्य। तो यहां विलोम पद पूछा गया है, अपोजिट वर्ड पूछा गया है, तो सत्य का असत्य ही होगा और असत्य का सत्य ही होगा, ध्यान रखिएगा। तो प्रश्न क्रमांक 16 हमारा यहां पर पूरा हो गया है। प्रश्न क्रमांक हम लोग आगे चलेंगे। 16 हमारे प्रश्न इसमें जो थे वो बहुविकल्पी के रूप में थे, मतलब एक प्रश्न था और उसके चार आंसर थे। हम लोगों ने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में बात कर रहा हूं, चार प्रश्नों को यहाँ सोलह प्रश्नों को किया। अब इसके बाद हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट में कुछ प्रश्न ऐसे रखे गए हैं जो एक पदेन भी है, कुछ हमारे पूर्ण वाक्यन भी हैं और कुछ यहाँ एक्सरसाइज से सारे हम लोगों ने यहाँ पर रखे हुए हैं, जिससे एक्सरसाइज से आपको ये पता चले। और कुछ पाठ के ऐसे प्रश्न भी हैं जो महत्वपूर्ण होते हैं, कुछ बनकर के हमारे लिए आते हैं। ठीक, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर लिखा है एक पदेन उत्तर, एक पद के द्वारा उत्तर को देना। किसके द्वारा देना है? एक पद के द्वारा उत्तर को देना है। तो एक पद के द्वारा हम लोग कैसे देंगे? देखें, लोह तुला, लोह तुला इति भक्षिता, वो लोह तुला कई भक्षिता, लोह तुला माने लोहे की तराजू को किसके द्वारा भक्षण कर लिया गया था? लोह तुला, ध्यान रखें, लोहे की तराजू किसके द्वारा भक्षित कर ली गई, कर ली गई थी, किसके द्वारा खा ली गई थी। तो आपको मालूम है कि कई शब्द लिखा हुआ है, तो कई का मतलब ही है यहाँ पर मोसिकई।
मूसकई चूहों के द्वारा। किसके द्वारा? चूहों के द्वारा लोहे तराजू को खा लिया गया था, तो यहाँ मूसकई ही आ जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर हम लोगों ने किसके द्वारा हो गया है? मूसकई, मूषक के द्वारा। आगे चलेंगे, इसके बाद हम लोग देखेंगे लिखा हुआ है दूसरा प्रश्न हमारा दिया है कि जीर्ण धना, जीर्ण धना कस्य गृहे तुलाम निक्षेप भूताम कृत्वा देशांतरम प्रस्थिता। जीर्ण धन ने किसके घर में तराजू को निक्षेप भूताम माने धरोहर के रूप में, कृत्वा माने रख करके, कृत्वा माने करके, देशांतरम धरोहर के रूप में करके या छिपा करके, देशांतरम माने देश के लिए, प्रस्थिता माने प्रस्थान किया था। ध्यान रखें, तो यहाँ पर जो देश किसके घर में रख के गया था वो कस्य गृहे, तो श्रेष्ठी या व्यवसायी या व्यापारस या हम तो श्रेष्ठी ना, ठीक। तो यहाँ कस्य लगा हुआ है तो श्रेष्ठ, सेठ, सेठ के घर में गया था धरने के लिए, तो यहाँ पर कस्य के स्थान पर श्रेष्ठिना हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ? श्रेष्ठिना, कस्य गृहे श्रेष्ठिना। आप यहाँ देख रहे होंगे लिखा हुआ है जीर्णधना में प्रथमा का एक वचन, कस्य में षष्ठी का एक वचन, गृहे में सप्तमी का एक वचन, तुलाम में द्वितीया का एक वचन, निक्षेप भूताम में भी आपका द्वितीया का एक वचन, कृत्वा में क्री धातु है, कृत्वा प्रत्यय है, देशांतरम देश प्लस अंतरम बराबर देशांतरम, और प्रास्थिता माना होता है स्था धातु में प्रा उपसर्ग लग करके हमारा प्रस्थिता बनता हुआ है, जो प्रस्थान करने के लिए वो देश के, वो दूसरे देश के लिए प्रस्थान किया हुआ था। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीसरा है जो दिया हुआ है, आप देखें प्रश्न क्रमांक तीसरे को ध्यान से देखिएगा। क्रमांक तीसरा हमारा रहेगा कह नद्याम स्नानार्थम गमिष्यति, कह नद्याम स्नानार्थम गमिष्यति, कौन नदी में स्नान करने के लिए जाता है, गमिष्यति। तो कह प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है, नद्याम में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, नद्याम में सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, और स्नानार्थम स्नान के लिए, गमिष्यति गमिष्यतः गमिष्यति, कौन जाएगा, ठीक है ना, कौन जाएगा, कह नद्याम स्नानार्थम गमिष्यति, कौन नदी में स्नान करने के लिए जाएगा। जीर्ण धन जाता है कह, तो जीर्ण धन ध्यान रखिएगा। तो यहां पर गा गे गी इसलिए क्योंकि लिट लकार भविष्य काल की बात कर रहा है, तो गा गे गे से हमारा रूप निकलेगा, जाएगा के रूप में अर्थ निकलेगा, जाता है मैं नहीं, क्योंकि गच्छति होता तो जाता के रूप में अर्थ निकलता। कहा मैं प्रथमा, ये हमारा सर्वनाम रूप लगा हुआ है, ध्यान रखें। जीर्ण धना में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है। यहां देखें कस्य लगा है तो यहां षष्ठी लगी है, यहां प्रथमा लगा हुआ है तो यहां प्रथमा लगा हुआ है। तो हमेशा आंसर उसी में देना चाहिए जिसमें पूछा जाए। यहाँ तृतीया का बहुवचन रूप लगा है तो यहाँ भी तृतीया का बहुवचन रूप लगा हुआ है। आगे बढ़ूं, अगला हमारा प्रश्न होगा इसी में, देखिए प्रश्न क्रमांक तीसरे के बाद प्रश्न क्रमांक चौथे पर चलेंगे। लिखा हुआ है वणिक शिशु किम आदाय अभ्यागतेन सह प्रस्थिता।
बालक वो बनिए का पुत्र, बनुए बनिए के पुत्र ने क्या लेकर के, क्या लेकर के, बनिए का पुत्र क्या लेकर के अभ्यागतेन माने अतिथि के साथ हो, प्रस्थिता माने प्रस्थान करता है। आपने देखा है और सुना भी होगा कि जब पाठ को पढ़ रहे थे तब की बात कर रहा हूं, पहले नहीं सुना है, ठीक। जब पाठ को हम लोग पढ़ रहे थे तो उसमें आपने देखा है कि उसमें जब मैंने बताया आपको कि जब वो कहता है कि अत्र अत्र नास्ति दोषा ते, इसमें तुम्हारा दोष नहीं है, यह संसार ऐसा ही है। तो बोले मैं स्नान करने के लिए नदी जाना चाहता हूँ, तो आप अपने बालक को, जो आपका ये बालक है, इस बालक को मेरी कुछ स्नानोपकरणम मतलब नहाने की सामग्रियाँ इसको दे दो, ये हमारे साथ चलेगा, मैं स्नान करके आता हूँ, आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर बणिक शिशु बालक जो बनिए का पुत्र था वह क्या लेकर के, तो स्नानोपकरणम स्नान की सामग्री, स्नानोपकरणम स्नान की सामग्री को लेकर के वो जाता है। बणिक शिशु में प्रथमा का एक वचन रूप लगा है, किम माने क्या, आदाय में यहाँ आ उपसर्ग लगा हुआ है, दा धातु है, ठीक, तो यहाँ पर आदाय लगा हुआ है। अभ्यागतेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन है, अभि उपसर्ग लगा हुआ है, अभि प्लस आगतेन, तो यहाँ पर अभ्यागतेन बन गया है। तो यहाँ दीर्घ वो दीर्घ बड़ा आ है आगतेन और अभ्यागतेन, तो अभी यण संधि हो जाएगी। और सह साकम समम सार्धम के योग में यहाँ तृतीय विभक्ति लगी हुई है, प्रा उपसर्ग है, स्था धातु से यहाँ प्रस्थिता बन जाएगा। आगे देखें, वंचितोयम अब्रह्मण्य इति तारस्वरण कहा उवाच। उसने कहा था कि मैं ठग मैं ठगा गया हूं, मुझे ठग लिया गया है या मैं ठगा गया हूं, इति तारस्वरण, इस प्रकार ऊंचे स्वर में कहा माने कौन, उवाच माने बोलता है, कौन बोलता है, तो वह सेठ, श्रेष्ठ सेठ ही बोलता है, श्रेष्ठी बोलता है ना, तो श्रेष्ठी बोलता है, सेठ बोलता है। जब वह कहाँ पहुंचता है, राजकुल राज दरबार में पहुंचता है और अपनी बात रखता है, तो वो वहां दोनों झगड़ा करते हुए विवद मानवते तौ, तो दोनों जब झगड़ा करते हुए जाते हैं और ऊंचे स्वर में बोलते हैं कि वंचितोयम वंचितोयम, मैं ठगा गया हूं, मैं ठगा गया हूं, अब्रह्मण्य। ध्यान रखें, तो ये सेठ बोलता है किसके लिए, जीर्ण धन के लिए। और वंचितोयम, वंचिता प्लस अयम, तो यहां आपका हो जाएगा कौन सी, विसर्ग संधि। आप ब्रह्मण्य, तो यहां पर भी आपका आ उपसर्ग लगा हुआ है। इति तारस्वरेण, तारस्वरेण में तृतीय विभक्ति लगी हुई है, कह में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है। उवाच में यहाँ पर वच धातु है और उवाच बना हुआ है, संप्रसारण होकर के यहाँ वच का उच्च होकर के उवाच बना हुआ है, दुत्त होकर के, ध्यान रखिएगा लिट लकार में। फिर लिखा हुआ है आपका, जैसे जहां बभूब बनता है ना, बभूब वहां बनता है हमारा उवाच।
यहां पर भी देखें, शिशु केन सह नदीम गतः, शिशु केन सह नदीम गतः, बालक किसके साथ नदी को गया, किसके साथ गया था नदी, बालक किसके साथ नदी गया था, जल्दी से बताएं। केन सह, तो तृतीया विभक्ति लगी हुई है, तो जीर्ण धनेन, जीर्ण या हम यहां कर सकते हैं अभ्यागतेन, अतिथि के साथ, आए हुए अतिथि के साथ गया था तो वो भी लिख सकते हैं, और जीर्ण धनेन, जीर्ण धन के साथ गया था तो नाम भी लिख सकते हैं। ध्यान रखें प्रश्न क्रमांक छह, एक पदेन में हम लोग बात कर रहे हैं और एक पद के द्वारा ही आंसर देना है परीक्षा में, इससे ज्यादा आपको नहीं देना। जब पूर्ण वाक्य की बात की जाएगी तब पूर्ण वाक्य में आपको आंसर देना है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक सात पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक सात दिया हुआ है, कस्य पश्यतः सिनेन शिशु अपहृता। कस्य माने किसको देख करके, किसको देखा और बाज के द्वारा शिशु अपहृता, बताइए जल्दी से बोलिए। शिशु का अपहरण हुआ किसको देख करके? भाई तुला, तुला हुआ था तो तुला जीर्ण धनस्य, जीर्ण धन का पश्यतः, जीर्ण धना पश्यता, वो कहता है मेरे आ, मेरे सामने मेरे नजर के देखते हुए बाज के द्वारा शिशु का क्या हो गया, अपहरण हो गया। कहां पर? नदी तटात, नदी के किनारे से, नदी के किनारे से बोले कस्य पश्यता, जीर्ण धनस्य पश्यता सेनेन शिशु अपहृत। ध्यान रखें, तो उसने कहा कि जीर्ण धन कह रहा है कि मेरे सामने मेरे देखते देखते बालक को बाज के, बाज के द्वारा बालक को क्या कर लिया गया है, अपहरण कर लिया गया है या चुरा लिया गया है। तो पश्यतः, यहाँ जो रूप लगा हुआ है कहाँ का रूप लगा है, पश्यति पश्यतः, द्विवचनांत रूप। जीर्ण धनस्य में षष्ठी का एक वचन, शनैन में तृतीया का एक वचन, शिशु में प्रथमा का एक वचन, अपहृतः अप, और यहाँ पर आपका ह्री धातु है, अप उपसर्ग लगा हुआ है। फिर इसके बाद दिया हुआ है तुलाम के खादंती, तराजू को किसके द्वारा खा लिया गया, किसने खाया था, तराजू को किसने खाया था, खादती खादता खादंती बहुवचनांत रूप है। तुलाम में द्वितीया का द्विवचनांत रूप है, वो द्वितीया का प्रथम, द्वितीया विभक्ति का एक वचन रूप है। और के, के कहाँ का है, कहा कौ के, प्रथमा का, प्रथमा का बहुवचनांत रूप। तो मूसका के कहा कौ के, ये बहुवचन रूप लगा हुआ है, तो यहां आपका बनेगा मूसकाह, यहां बनेगा मूसकौ, यहां बनेगा मूसका बना हुआ है, तो ये बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, तो के के स्थान पर क्या हो जाएगा, मूसका बन जाएगा। चलिए आगे बात करें इसके बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक आठ के बाद प्रश्न क्रमांक हम लोग आगे चलेंगे पूर्ण वाक्य पर। किस पे चलेंगे? पूर्ण वाक्य पर चलेंगे और उसमें लिखा हुआ है पूर्ण वाक्यन उत्तरत्व, पूर्ण वाक्य के द्वारा उत्तर को दो, पूर्ण वाक्य के द्वारा उत्तर को दो। प्रश्न क्रमांक एक, तुला कीदृशी आसीत? तुला कीदृशी आसीत, तराजू किस प्रकार की थी? तो आपने देखा होगा और सुना भी है, पूरा जब से पाठ पढ़ रहे हैं हम लोगों ने इतना सारा कुछ कर लिया है, part one part two NCERT solutions कर लिया है, कर लिया है कि नहीं? अब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर रहे हैं। तो ये बतलाइए मुझे, तराजू किसकी बनी हुई है, किस प्रकार की थी? लोह घटिताम, लोह घटिता। देखें, तुला लोह घटिता पूर्व पुरुषोपार्जिता आसीत, लोहे से बनी हुई तराजू थी जो पूर्व पुरुषों के द्वारा, मतलब उनके पूर्व पुरुषों के द्वारा बनाई गई थी, उपार्जित की गई थी, लाई गई थी। और पूर्वज किसके? जीर्ण धन के पूर्वजों के द्वारा इस तराजू को क्या किया गया था? बनाया गया था। प्रश्न क्रमांक दूसरा दिया हुआ है, जीर्णधना किम कृत्वा सत्वरम गृहम आगत। जीर्णधन क्या करके शीघ्रता से घर आया? क्या करके आया था जल्दी से? उसको गुफा में छिपा करके घर जल्दी से आया था, कि वहां देश विदेश से आया था? दोनों जगह कंफ्यूज हो जाएगा, क्योंकि वहां से भी अपना क्या है, पैसा धन कमा करके वो अपने नगर को वापस आया था। तो यहां पर ध्यान रख लेना, सत्वरम यहां आ जाए तो समझ लेना कि वह कहां से शिशु को गुफा में छिपा करके आया था। जीर्ण धना नद्याम स्नानात्वा, जीर्ण धन नदी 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 में से या नदी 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 पर से या नदी में, नदी में स्नात्वा माने स्नान करके, तम माने उस शिशु माने शिशु को, चा माने और, गिरी गुहाया माने पर्वत की गुफा में, प्रक्षिप्त माने छिपा करके, तद्वारम तद्वारम वहां से, द्वारम माने द्वार पर, बृहत शिला और उसके द्वार पर बृहत शिलया माने बड़े पत्थर के द्वारा आच्छाद्य माने द्वार को ढक करके, सत्वरम माने शीघ्रता से, गृहम माने घर, आगता माने आया। ध्यान रखिएगा, आ गया था। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जब वो शीघ्रता सत्वरम की बात करे तो समझ लेना कि वह बालक को छिपा करके आया। गिरी गुहायाम, यहाँ पर सप्तमी का एक वचन है, प्रा उपसर्ग पूर्वक छिप धातु से यहाँ प्रक्षिप्त बना हुआ है और बृहत शिलया में तृतीया का एक वचन लगा हुआ है, जीर्ण धना में प्रथमा का एक वचन, नद्याम में सप्तमी का एक वचन। स्नात्वा में स्नान धातु से कृत्वा प्रत्यय से स्नात्वा बनेगा, सत्वरम माने शीघ्रता, गृहम माने ग्रह को, तो द्वितीय विभक्ति। आगता में आ उपसर्ग है और गम धातु है, यहाँ पर आगता बन गया है। प्रश्न क्रमांक दूसरे के बाद प्रश्न क्रमांक हम लोग तीसरे तीन पर चलेंगे। प्रश्न क्रमांक हमारा तीन होगा, लिखा हुआ है विवद मानव तौ कुत्र गतौ, झगड़ा करते हुए वे दोनों कुत्र माने कहाँ, गतौ माने गए, वे दोनों कहाँ पर गए थे? तो आपको माने है कहाँ पर गए थे, राजकुलौ, राजकुलम, ठीक, गतौ विवदमानौ तौ, विवदमानौ तौ राजकुलम गतौ, वह कहाँ गए थे? राजकुल, राज दरबार पहुंच गए थे। विवाद करते हुए दोनों कहाँ पहुंचे थे? धर्माधिकारण, धर्माधिकारी कौन? धर्म के अधिकारी जो थे वहां राजा के यहाँ थे, उन्हीं के यहाँ पर राजकुल में, राज दरबार में पहुंच गए थे। फिर लिखा हुआ है केन सत्यम न अभिहितम। आप लोग भी आंसर देते जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। ध्यान रखें जो अभी नए हैं वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ध्यान रखें, केन सत्यम न अभिहितम, तुम्हारे द्वारा सत्य नहीं कहा जा रहा है, तुम्हारे द्वारा सत्य नहीं बोला जा रहा है। ये कहा था किसने? श्रेष्ठ सेठ ने कहा था किससे? जीर्ण धन से। तो केन सत्यम न, तो जीर्ण धनेन, जीर्ण धनेन सत्यम न अभिहितम, जीर्ण धन के द्वारा सत्य नहीं कहा जा रहा है। कौन नहीं कहता है? और ये सेठ कहता है, ये सेठ कहता है, अपन लोग नहीं कह रहे हैं ना, आप कह रहे हैं ना मैं कह रहा हूं। यहां तो सेठ कह रहा है कि जीर्ण धन के द्वारा सत्य नहीं कहा जा रहा है, वो सत्य नहीं बोल रहा है। कहीं बोले बाज के द्वारा कहीं शिशु का अपहरण हो सकता है, तो वो कहता है क्यों नहीं हो सकता है, इसमें क्या संशय है। जब लोहे की तराजू को चूहे खा सकते हैं तो बाज के द्वारा बालक को भी अपहृत किया जा सकता है। प्रश्न निर्माण, यहां पर आपको प्रश्न निर्माण करना है। यहां पर भी मैंने आपको बताया था सर्वनाम रूपों को आपको याद करना होगा। जैसे यहां लिखा है जीर्ण धना विभवक्षयात देशांतरम गत्तुमिच्छन व्यचिंतयत। जीर्ण धन, जीर्ण धन का जब वैभव नष्ट हो गया, वैभव मतलब धन संपत्ति, धनहीन हो गया, तो देशांतर माने देश जाने के लिए, गंतुम माने जाने के लिए, इच्छन माने इच्छा करता हुआ, व्यचिंतित माने सोचता है, चिंतन करता है। तो यहां पर आप आंसर में क्या लिखेंगे? जीर्ण धन कस्मात् देशांतरम गंतुम इच्छन व्यचिंतित। जीर्ण धन किसके हीन हो जाने से देशांतर माने देश जाने की, विदेश जाने की या बाहर जाने की इच्छा करते हुए सोचता है। तो किमर्थम, किस अर्थ के लिए? देखें जीर्णधन किमर्थम, किस अर्थ के लिए देशांतर विदे मतलब देश अपने नगर से बाहर जाने की इच्छा रख रहा था, किस अर्थ के लिए? विभक्षयात, वैभव नष्ट हो जाने के कारण, धनहीन हो जाने के कारण उसको अब क्या है, वो धन कमाने के लिए वहां से जाने लगा। देखें अगला लिखा हुआ है मूसकई तुलाम तुला भक्षिता, चूहों के द्वारा तराजू को तराजू खा ली गई। तो चूहों के द्वारा, तो यहां पर भी आप क्या है, किसके द्वारा तराजू को खा लिया गया? कई ही भक्षिता, तृतीया का बहुवचन, तृतीया का बहुवचन, कई ही भक्षिता। अब यहां पर आप पूछोगे कि किमर्थम, यहाँ पर भी तो कस्मात आना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि जैसे स्थानवाची आता है तो कुत्र का प्रयोग करते हैं, प्रकारवाची आता है तो कीदृश का प्रयोग करते हैं, कीदृशम या कीदृशः या जैसा रूप होगा वैसे आप लगा दोगे। फिर इसके बाद और जब किसी कारण की बात की जाए तो किमर्थम का प्रयोग किया जाता है, किमर्थम का प्रयोग। तो दो तीन चार शब्द हैं ऐसे जो थोड़ा सा जटिल लगते हैं, जब तक उनका अर्थ नहीं आएगा तब तक हम लोग उनका प्रयोग नहीं कर पाते। वो भी हम लोग सीखेंगे, सीखना पड़ेगा, ध्यान रखें। विवद मानव तौ राजकुलम गतौ, विवाद करते हुए दोनों राजकुल को गए, ध्यान रखें। तो विवद मानव तौ राजकुलम गतौ, कुत्र गतौ, कुत्र गतौ, अब स्थानवाची आ गया है तो कुत्र आ जाएगा। देखें विवद मानव तौ कुत्र गतौ, कहाँ गए? राजकुलम, कहाँ गए? राजकुलम, राजकुल को गए। विवाद करते हुए दोनों कहाँ गए? राजकुल को गए। नदी तटात बालकः सेनेन हृतः, नदी के किनारे से बालक बाज के द्वारा हरण कर लिया गया या बाज के द्वारा चुरा लिया गया। तो नदी तटात लिखा हुआ है तो कुतः, कुतः बालका सेनेन हता, कहां पर, कुतः माने कहां, ठीक, कुतः कहां से, कहां से, कुतः, कुतः बालका सेनेन हृता, या कस्मात भी यहां लगा सकते हैं पंचमी विभक्ति में, ठीक। तो कहां से बालक को चुरा लिया गया? नदी तटात, कुतः, ध्यान रखें। आगे समझ में आ गया। बालिका में प्रथमा का एक वचन, सेनेन में तृतीया का एक वचन और हृता में हृ धातु है, ठीक, कित प्रत्यय से यहां पर हृता बना हुआ है। इसके बाद अगला हमारा प्रश्न होगा, वणिक पुत्रः गुहा गुहा द्वारम, वणिक पुत्रा गुहा द्वारम बृहत शिलया आच्छाद्य गृहम आगता, ठीक। तो यहां लिखा हुआ है बनिए के पुत्र ने गुफा के द्वार को, गुफा के द्वार को बृहत शिला माने बड़ी शिला से, बड़े पत्थर से आच्छाद माने ढक करके गृहम माने घर को, आगता माने आ गया। तो किस चीज से आ गया, किस चीज से आच्छाद किया था? तो यहां पर बृहत शिलया तृतीया विभक्ति लगी हुई है, ध्यान रखना, तो कया आ जाएगा, कया आच्छाद्य। अब कया क्यों आया? शिला हमारा स्त्रीवाची है तो यहां आ जाएगा का काम कया, तृतीया विभक्ति। अगर पुल्लिंगवाची होता तो यहां आ जाता कह कम केन, केन आ जाता, लेकिन यहां शिलया में शिला के रूप चलेंगे तो शिला शिलाम शिलया, तो यहां बनेगा आपका शिला शिलाम शिलया, तो का काम कया, कया आ जाएगा तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप। वणिक पुत्रा में प्रथमा का एक वचन, गुहा द्वारम माने गुहा द्वार, गुफा का द्वार को, गुफा के द्वार को तो द्वितीय विभक्ति। आच्छाद्य में यहाँ ढकने के लिए है, घर में द्वितीय विभक्ति। इसके बाद प्रश्न क्रमांक अगला होगा जिसमें लिखा हुआ है जीर्ण धनः नद्याम स्नानार्थम अगच्छत। जीर्ण धन नदी नदी में स्नान के लिए अगच्छत माने गया। ध्यान रखें किसके लिए गया था? स्नान के लिए। तो कहाँ गया था? नद्याम। तो जीर्ण धनः कुत्र स्नानार्थम अगच्छत या कुतः स्थानवाची आ रहा है, नद्याम माने नदी में, तो कुत्र आ जाएगा। ध्यान रखें, जीर्ण धनः कुत्र स्नानार्थम अगच्छत, जीर्ण धन कहां पर स्नान के लिए गया, कहां पर गया? स्नान पर, नद्या नदी के लिए। नदी श्रेष्ठी सभ्यानाम अग्रे सर्वम वृत्तांतम निवेदया माशो। सेठ ने, सभ्यानाम का मतलब होता है जो हमारे सभ्य लोग थे या राजपुरुष लोग थे, जो हमें निर्णय देने वाले धर्माधिकारी थे, उनके अग्रे माने सामने, सर्वम माने सभी, वृत्तांतम माने पूरे वृत्तांत को, पूरे विवरण को, निवेदयामी माने निवेदित किया या बताया। ध्यान रखें, तो किसके किसके सामने? सभ्यानाम। तो यहां पर भी कस यहां आ जाएगा सभ्यस्व, सभ्यो और सभ्यानाम, षष्ठी का बहुवचन है, तो यहां बनेगा आपका कस कयोः केसाम। ये बहुवचनांत है, ये बहुवचन है, तो यहां केसाम आया है बहुवचनांत, षष्ठी का बहुवचन रूप आया। अगर यहां पर सभ्यस्य होता तो यहां हो जाता कस, यहां सभ्यो होता तो हो जाता कयो। ध्यान रखें। आगे देखेंगे, अगला हमारा प्रश्न होगा, ये प्रश्न निर्माण हम लोग कर रहे थे, प्रश्न ये आंसर दिए हुए हैं जहां हम लोगों ने प्रश्न को बनाया। इसके बाद अब दिया हुआ है कह अन्वय, इनके अन्वयों की चर्चा करना, इनके अन्वयों को देखना, अन्वय बनाना है और अन्वय कैसे बनेंगे वो देख लीजिए। अधोलिखित श्लोकयोः अन्वय पूर्तिम कुरुत, नीचे लिखे हुए श्लोकों के क्या करना है, अन्वय की पूर्ति करना है। नीचे लिखे हुए कुछ ऐसे पद हैं जो श्लोक हैं, श्लोकों के फिर क्या करना है, अन्वयों को पूर्ति करना है। अन्वय बनाना, अन्वय मैं आपको बता दूं, अन्वय का मतलब होता है एक व्यवस्थित क्रम। अन्वय का मतलब क्या होता है, एक व्यवस्थित क्रम जिससे हम अर्थ को सही प्रकार से निकाल सकते हैं। चलिए यहां लिखा हुआ है, यत्र देशे अथवा स्थाने भोगा भोक्ता स्ववीर्यता और तस्मिन विभवहीनो यो वसेत शाह पुरुषाधमा। ये श्लोक आप लोगों ने पढ़ा कि नहीं पढ़ा? चलिए एक बार और उच्चारण करना है, आगे बढ़ेंगे, एक ही बार करेंगे। यत्र देशे अथवा स्थाने भोगा भोक्ता स्ववीर्यता तस्मिन् विभवहीनः यो वसेत स पुरुषाधमः। ठीक, जहां पर बोले जिस स्थान पर रहने वाले होने पर, जहां से हमने अपने देश में स्थान में रह करके सभी भोगों का भोग किया हो और अपनी वीरता के द्वारा किया हो, फिर वहां पर अगर हम क्या हो जाएं, विभवहीन हो जाएं और धनहीन हो जाएं, तो वहां पर हमें फिर नहीं रहना चाहिए। अगर जो रहता है तो वह पुरुष अधम है, नीच है, निर्लज्ज है।
अब इसका हम लोग बनाएंगे तो सबसे आपको अन्वय बनाने का सबसे अच्छा तरीका बताएं कि देखिए अन्वय आपको ये लिखा हुआ है, ऐसे ही मिलेगा परीक्षा में भी, आपको ध्यान रखना। यत्र लिखा है तो यत्र यहाँ लिखा, देशे लिखा देशे यहाँ लिखा, ठीक, स्थाने यहाँ लिखा, स्थाने यहाँ लिखा, स्ववीर्यतः स्ववीर्यतः लिखा हुआ है। फिर यहाँ पर भोक्ता लिखा हुआ है, भोगा नहीं लिखा, ठीक। फिर यहाँ पर देखें तस्मिन नहीं लिखा, विभवहीन लिखा हुआ है, लिखा है, यह लिखा हुआ है, यह लिखा है, वसेत नहीं लिखा हुआ है, सह लिखा हुआ है, पुरुषादिमा। बिल्कुल कुछ नहीं करना है, जो कहते हो जैसा जैसा मैंने छोड़ा है वही वही भरते जाना है। पहले में भरना है यत्र देशे अथवा, यत्र देशे अथवा स्थाने वीर्यता। और देखो भोक्ता के बाद पहले भोगा छोड़ा है तो यहाँ भोगा आ जाएगा, यहाँ तस्मिन छोड़ा है तो यहाँ तस्मिन आ जाएगा, यहाँ पर वसेत छोड़ा है तो यहाँ वसेत आ गया। बिल्कुल आपको ये देखना है कि जो पहले नीचे अन्वय लिखा हुआ है और जिसकी हमें पूर्ति करना है उसमें क्या क्या चीज वहां पर लिखी हुई है, जो हमारी श्लोक से फिर रह जाए वो आपको उसमें फिल करना है। ध्यान रखोगे, बहुत सरल है अन्वय बनाना। कभी कभी क्या होता है अन्वय में हम लोग समझ नहीं पाते हैं कि आगे का शब्द हमें पीछे लिखना है, पीछे का शब्द आगे लिखना है। तो आपको मैंने टिक करके क्यों बताया है, इसीलिए मैंने बताया है कि पहले इसमें टिक करें, जो जो यहाँ पद लिखे हुए हैं वो तो आपको भरना ही नहीं है, फिल करना ही नहीं है। फिर जो जो आपको छोड़ देना है वही आपको यहाँ पर क्या है भरते जाना। यहाँ अथवा छोटा है तो देखो अथवा आ गया, आ गया कि नहीं आ गया। चलिए आगे देखें। वैसे इसकी प्रक्रियाएं तो बहुत सारी हैं, मैं केवल आपको सरल तरीके से ऐसे इसलिए बता रहा हूं ताकि आप कर सकें परीक्षा में, ध्यान रखिएगा। बाकी नहीं तो फिर इसका ये फॉर्मेट नहीं है, फिर आपको पूरे अर्थ, आपको व्यवस्थित क्रम से अर्थ आना चाहिए, पूरी विभक्तियां आनी चाहिए, कौन सा अव्यय है, कौन सी विभक्ति है, कौन सी क्रिया है, धातु रूप क्या है, फिर इसका एक हिंदी अनुवाद करें, फिर उस हिंदी अनुवाद के आधार पर इसका व्यवस्थीकरण होता है। चलिए अगला हम देखेंगे, अन्वय निकालेंगे। अगला हमारा दूसरा दूसरा यहाँ श्लोक दिया हुआ है। दूसरे श्लोक में लिखा हुआ है कि तुलाम लोह सहस्त्रस्य यत्र खादन्ति मूषका और राजतंत्र हरे सैनो सैनो और बालकम नात्र संशया। ये भी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, आपका श्लोक है, पाठ का ही है, लिखा हुआ है कि तुलाम लोह सहस्त्रस्य यत्र खादन्ति मूषिका राजतंत्र हरिस्येनो बालकम नात्र संशया, बालकम नात्र संशया। मतलब कि जो लोहे की बनी हुई तराजू को यदि चूहे खा सकते हैं, यत्र खादंती मूषिका, जहां पर बोले लोहे से बनी तराजू को चूहे खा सकते हैं, तो हे राजतंत्र अगर बालक का बाज के द्वारा हरण क्यों नहीं किया जा सकता, ना अत्र संशया, इसमें कोई यहां संशय नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अब यहां पर देखें राजन, राजन शब्द आया हुआ है राजतंत्र के लिए, तो यहां संबोधन हो गया, यत्र आ गया है, यत्र आ गया है, ठीक, और तुलाम, तुलाम आ गया है तो तुलाम यहाँ लिखा हुआ है। खादंती, खादंती आ गया है। तत्र, तो यहाँ क्या लिखा हुआ है? तत्र हरेश ना अत्र, हरेश स्याना तत्र संशया। एक मिनट, फिर इसके बाद बालकः, बालकम आ गया है। हरेत, हरेत आ गया है। अत्र, अत्र आ गया है। ना, ना आ गया है, इसमें से ना निकाल लिया है। अब देखें यहाँ पर तत्र माने वहां, तुलाम लोह सहस्त्रम, उन्होंने कहा हे राजन यत्र लोह तुलाम सहस्त्रम, ठीक, सहस्त्र लोह तुलाम, लोह तुलाम सहस्त्रम खादंती मूषका, मूषका खादंती, ठीक, लोहे से बनी तराजू, तो लोह सहस्त्रस्य तुलाम और मूषका खादंती तत्र, तत्र यहां क्या हो जाएगा? तत्र सेनाः, सेनाः बालकम हरेत अत्र संशयः ना, अत्र संशयः ना। देखें जरा, आ गया ना, ये बना हुआ है तो पहले आ गया लोहे सहस्त्रस्य तुलाम। राजन यहां पर लोहे से बनी तराजू को मूसका खादंती, जब चूहे खा सकते हैं, तत्र माने वहां बाज के द्वारा बालक को हरेत माने हरने, हरण करने चाहिए, अत्र संशय ना, इसमें कोई संशय नहीं है। हुआ कि नहीं? चलिए आगे देखें, राजतंत्र जो शब्द आया हुआ है, राजन तंत्र, राजतंत्र आपका जो तंत्र है ना, ये यहाँ पर तंत्र है और राजन शब्द यहाँ संबोधन के लिए, राजन, राजन तंत्र, राजन तंत्र, राजतंत्र नहीं है, सॉरी, ठीक, यहां पर राजन, राजन तंत्र बन जाएगा। आगे देखें दूसरा प्रश्न क्रमांक, दूसरे के बाद प्रश्न क्रमांक हम लोग चलेंगे आगे, इसमें अन्वय बना रहे हैं, ध्यान रखें। फिर दिया हुआ है खा नंबर का भावार्थ, भावार्थ अधोलिखितयो, क्या लिखा हुआ है? अधोलिखितयो श्लोकयो भावार्थम मंजूषातः उचित पदानि चित्वा पूरयत। नीचे लिखे हुए श्लोकों को भावार्थम, श्लोकों के भावार्थम माने भावार्थ को, मंजूषातः माने मंजूषा से, उचित पदानि माने उचित पद को, चित्वा माने चुन करके और पूरयत माने पूरा करो। नीचे एक भावार्थ, ये भावार्थ लिखा हुआ है, मतलब अर्थ लिखा हुआ है, इसमें से आपको इसमें फिल करना है, चुन करके उचित अर्थ को चुनना है, ठीक, ध्यान रखोगे, चुन लोगे, बन जाएगा, बनेगा कि नहीं बनेगा आपसे? चलिए मैं बताता हूं। यहां पर पहले तो आपको अर्थ आना चाहिए लोहे की बने हुए तराजू को, ठीक, बोले कि हे राजन, अगर बने हुई तराजू को, तो जीर्ण धना धर्माधिकारिणा कथयति, जीर्ण धन ने धर्माधिकारियों से कहा, धर्माधिकारियों से कहता है कि यत यदि, तो यत यत यदि, यत यदि लोह निर्मिताम, यत यदि, यत यदि तुलाम लोह निर्मिताम, तुलाम लोह निर्मिताम मूसिकाः खादन्ति तत्र निसंदेहम निसंदेहम सेनेन अपि बालकम हर्तुम शक्नोति। कुछ नहीं करना है, इसमें आपको भर लेना है पहले तुलाम, यहां पर आपका तुलाम आ जाएगा, लोह तुलाम, तो यहां आ जाएगा आपका मूसकाह, मूषकाह, फिर यहां आ जाएगा आपका सेनाह, बाज के द्वारा भी बालक को हरतुम, हरने के लिए क्या हो सकता है, हरतुम सकनोति, हरण कर सकता है। ध्यान रखिएगा, आप अगर अर्थ को देखेंगे तो अर्थ के आधार पर मूसिकाह बोले, देखो जीर्ण धना धर्माधिकारिणा कथयति, जीर्ण धन धर्माधिकारियों से कहा कि यदि मूसकों के द्वारा लोहे से निर्मित तुलाम खादंती, लोहे से निर्मित तराजू को खाया है तो फिर क्या किया जा सकता है, निसंदेह बाज के द्वारा भी यहां क्या किया जा सकता है, हरण किया जा सकता है बालक का। यहां पर तुलाम, यहां पहले तुलाम ना करके आप क्या करोगे, यहां पहले मूसका भी कर सकते हैं, ठीक, लोहों उसके चूहों के द्वारा, ठीक। अब यहां लोहे निर्मिताम, अब एक बात और ध्यान रख लेना है कि ये भावार्थ जो निकलता है हमारे अर्थ पर निकलता है, हम लोग अपना अर्थ कैसा लिख रहे हैं उस अर्थ के द्वारा। लोहे से बनी तराजू को चूहों चूहे खा सकते हैं, तो मूसका खादंती, तुलाम खादंती, ठीक, तो ध्यान रखोगे इस बात का। आगे चलें, अगला हमारा होगा जो इसमें दिया हुआ है खा नंबर भावार्थ में का नंबर हो गया है। इसके बाद आगे दिया हुआ है दूसरे नंबर का, दूसरे नंबर का श्लोक दिया है, इसमें भी हमें भावार्थ का मंजूषा की सहायता से पद उठा करके इसमें रखना है। ध्यान रखोगे, यहां पर भी आपको वही करना है जैसे इसके पहले हम लोगों ने लोहे तुलाम वाले में किया है। चलिए इसका भी आप लोग एक बार थोड़ा अध्ययन करेंगे ध्यान से। देखिए जरा हमारा क्या होगा, यत्र देशे अथवा स्थाने भोगा भुक्ता स्ववीर्यता तस्मिन विभवहीना यो वसेत सा पुरुषाधिमा। इस श्लोक को हम लोग तीन चार बार पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना, वही श्लोक है, इसलिए ध्यान रखें, एक बार उच्चारण करेंगे और चलेंगे। यत्र देशे अथवा स्थाने भोगा भुक्ता स्ववीर्यता तस्मिन विभवहीनो या वसेत सा पुरुषाधमा। फिर वही है कि जिस देश में अपनी वीरता के द्वारा आपने भोग भोग भोगा हो, अगर वहां पर आप धनहीन हो जाते हैं तो जो पुरुष वहां रहता है वो क्या कहलाता है, अधम, और पुरुष अधम पुरुष कहलाता है। तो यहाँ पर धनाभावात, धनाभावात जीर्णधना अचिंत्यत, धन के अभाव से या धन की कमी के कारण जीर्णधन सोचता है। अचिंतयत यत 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 धनहीनः यत यस्मिन देशे नरः, यत यस्मिन देशे या नराधमा स्वपराक्रम। देखिए उसने कहा, अब यहां पर धनाभाव जीर्णधना अचिंत्यत यत स्वपराक्रमण देशे नराह, देशे नराह देशे नरः यस्मिन भोगा प्राप्नोति, इस भोग को भोगता है, तो तत्र यह, तत्र यह नराधमः वसेत यत्र यत्र धनहीनः वसेत सः तु निश्चयमेव निश्चयमेव नराधमः भवति, ऐसा हमारा बन जाएगा। ठीक, तो यहां पर भी आप देखें भावार्थ में क्या हो जाएगा, पहले नंबर में हमारा हो जाएगा यस्मिन और दूसरे में हो जाएगा स्वपराक्रमण। ठीक, पहले यस्मिन देशे नरः स्वपराक्रमण, जिस देश में जिस देश में मनुष्य अपने पराक्रम के द्वारा भोग भोगता है और उसमें धनहीन हो जाने के धनहीन होने के बाद धनहीन होने के बाद वहां निवास करता है, तो सह तु निश्चयमेव नराधम, तो निश्चित ही वह नर अधम है। इसमें भी ज्यादा कुछ नहीं है, ध्यान रखिएगा, बस भावार्थ पर डिपेंड करता है और ये कोई निश्चित भी नहीं होता। भावार्थ है आपका कैसा भाव बनता है, आप उस आधार पर इसको फिल कर सकते हैं। लेकिन आपके जब ऐसा आएगा डॉट डॉट करके, तब आपको इसी से फिल करना पड़ेगा मंजूषा से। ठीक, मंजूषा से करेंगे तो मंजूषा से हमें एक एक शब्द इसके स्थान पर रखना होगा और बहुत सरल है। आगे देखें, खा नंबर के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। कथा क्रम क्रम संयोजनम, कथा क्रम संयोजनम घटना क्रमानुसार है। मतलब हमें एक जो हम लोगों ने पूरी कथा को पढ़ा है उसको एक अब क्रमबद्धता के साथ में, एक क्रम के साथ में, घटना क्रमानुसारम अधोलिखितानि वाक्यानि पुनः लेखनीयानि, घटनाक्रम के अनुसार नीचे लिखे हुए वाक्यों को पुनः दोबारा से लेखनीयानि माने लिखने हैं। तो लिखिए, दोबारा से लिखें। अब दोबारा से हम लोग कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखें। पहले तो कहानी मालूम होनी चाहिए, पूरी कहानी एक बार पढ़ते हैं। आपका क्या इसमें ओपिनियन रहेगा, आप आपके क्या विचार हैं इसमें, कौन सा पहले आना चाहिए, वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताते जाए जल्दी से, ध्यान रखें। और पूरी कहानी को हम लोग यहाँ क्या करेंगे, क्रमानुसार लगाएंगे। लिखा हुआ है, सह वणिक स्नात्वा स शिशुम गिरिगुहायाम प्रक्षिप्य तद्वारम तद्वारम बृहत् शिलया आच्छादय सत्वरम गृहम आगत गृहम आगता। तो ये कहानी इसमें लिखा हुआ है, वह बनिए का पुत्र स्नान कर, वह बनिया बनिया स्नान करके तब माने उसके शिशु को गिरी गुफायाम माने पर्वत की गुफा में प्रक्षिप्त माने छिपा करके उसके द्वार को बड़ी शिला से बड़े पत्थर से आच्छाद माने ढक करके जल्दी से घर को आया। तो ये कहानी तो लास्ट की है, पहले की तो है नहीं। तत्त्वम आत्मीयम एनम शिशु धनदेवम धनदेव नामान न मया सह स्नानोपकरणम हस्तम प्रेषय। बोले तत्त्वम आत्मीयम, तुम्हारा जो आत्मीय पुत्र यह है, शिशु बालक धनदेव है, इसको मेरे साथ स्नान की सामग्री को लेकर के नदी के साथ, नदी मेरे साथ स्नान की सामग्री को प्रेषित करो, भेज दो। तो ये भी बात कहानी बीच की है, बात की है। आसीत कस्मिंचित अधिष्ठाने जीर्णधन नाम बणिक पुत्र आशीत, ये फर्स्ट नंबर का वाक्य हो जाएगा, हो जाएगा। आसीत माने था, कस्मिंचित अधिष्ठाने किसी स्थान पर एक जीर्णधन नाम का बनिए का पुत्र था, ये तो पहला वाक्य हो जाएगा। ताम चा कस्यचित श्रेष्ठिना गृहे निक्षेप भूताम कृत्वा देशांतरम प्रस्थिता, वह ताम चा कस्यचित, वह उसको, वह किसी चीज को श्रेष्ठ माने सेठ के घर में निक्षेप माने धरोहर के रूप में रख करके देशांतर के लिए प्रस्थान करता है। तो ये भी दूसरा कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हैं। तस्य च गृहे लोहे घटिताम पूर्व पुरुषोपार्जिता तुलाम आसीत, उसके घर में, अब यहाँ पर इसको दूसरा ना करके इसको बाद में रखने गया ना, उसके घर में एक लोहे से बनी हुई पूर्व उनके पूर्वजों के द्वारा उपार्जित की गई एक तराजू थी, ठीक। तो जीर्णधना अवदत, जीर्णधन बोला भो श्रेष्ठिना नास्ति दोषा, ये भी हमारा, तो ये हम लोग तीसरा वाक्य मान लेंगे। तस्सो वो जीर्णधना अवदत, जीर्णधन बोला कि अरे श्रेष्ठ व्यापारी, नास्ति तुम्हारा दोष नहीं है, यदि मूसकई भक्षिता, यदि चूहों के द्वारा खा ली गई। यहाँ पर भी अभी रुकते हैं। तौ द्वापि संबोध्य तुलाम शिशु प्रदान तोषित बनता, ये अंतिम पद है। फिर लिखा है मिथ्यावादिनः किम क्वचित सेना बालम हर्तुम शक्नोति, तुम झूठ बोल रहे हो, क्या बाज के द्वारा बालक को हरण करने में सक्षम हो सकता है? तत्समर्पय मे सुतम अन्यथा राजकुलम निवेदयामि, तुम मेरे पुत्र को मुझे समर्पित कर दो, अन्यथा मैं राज दरबार को जाऊंगा या राज दरबार में जाकर के शिकायत करूंगा। चलिए, तो अब यहां पर तीसरा हो गया, ये चौथा लगा लेते हैं, ये चौथा हो गया, ठीक। नास्ति दोषा, तुम्हारा दोष नहीं है कि तराजू को चूहों के द्वारा खा लिया गया। फिर इसके बाद उसने कहा कि मेरे साथ अपने पुत्र को भेज दो, ये कहा था। फिर इसके बाद जैसे ही पुत्र वहां गया तो सिक्स नंबर पर उसने गुफा में उसके बालक को बंद कर दिया था। फिर इसके बाद जब वहां से वहां से आता है तो यहाँ पर फिर आठवें नंबर का हो जाएगा, ये हमारा सेवन नंबर का। फिर वो कहता है तुम झूठ बोल रहे हो, भाई वो बताता है आके कि तुम्हारे पुत्र को तो बाज ले गया, तो वो कहता है तुम झूठ बोलते हो। फिर इसके बाद दोनों को क्या है, संतुष्ट किया जाता है, किसके द्वारा, धर्माधिकारियों के द्वारा, और वो उसका शिशु लौटा देता है, वो उसकी तराजू को लौटा देता है। तो इसमें ये हमारा इसका क्रम हो जाएगा। अगर आपको पूरा पाठ अच्छे से आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, तो आपको पूरी कहानी यहाँ पर समझ में आ जाएगी, ध्यान रखोगे तो। अब इसके बाद आप इसका देख लीजिएगा, ये।
देखिए जो यहाँ पर तीसरे नंबर पर था वो अश्चित कस्मिन अधिष्ठाने जीर्णधना नाम बड़े पुत्र, वो पहले पर पहुंच गया है। ठीक, दूसरे नंबर पर दिया हुआ था हमारा यहाँ पर, ये दूसरे नंबर में तत्त्वम आत्मीयम एनम शिशुम धनदेव नाम आ गया ना, ये तीसरे नंबर वाला है। ये देखो दूसरे नंबर का आ गया है, तत्त्वम उष्णानुपकरण प्रेष है, मेरे साथ अपने शिशु को क्या कर दो, भेज दो, भेज दो। फिर तीसरे नंबर पर आ गया है जीर्ण धना अवधत भोश्रेष्ठना नास्ति अस्ति तेसा दोषा, तुम्हारा इसमें दोष नहीं है। फिर इसके बाद आप देखें तस्य लोह घटता पूर्व पार्षिता, उसके घर में एक पूर्व पार्जित क्या थी, एक वो थी। क्रम से देखें ताम कश्चित श्रेष्ठा, उसके घर में एक उसने तराजू को रख दिया था। जीर्ण धन अस्य अवधत, तुम्हारा इसमें दोष नहीं है। तम आत्मीयम, तुम्हारा जो शिशु है प्रिय पुत्र है उसको मेरे साथ भेज दो। वह बने पुत्र शिशु को क्या कर देता है, गुफा में छिपा देता है। फिर वो कहता है कि तुम झूठ बोल रहे हो। फिर कहता है दोनों को, एक उसका शिशु और उसका बालक और उसकी तराजू, दोनों को दे करके दोनों को क्या कर देते हैं, संतुष्ट कर देते हैं। समझ में आ गया? ये कथा क्रम आपसे बनेगा कब, जब आपको पूरा पाठ अच्छे से, कहानी आपके दिमाग में होगी। याद नहीं करना, आपको कहानी आनी चाहिए। अब इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि केवल और केवल मेरी बात को ध्यान से सुनते जाइएगा और केवल कहानी को सुनते जाएं। आपके दिमाग में जो पढ़ी हुई कहानी, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, हम लोग ये सोचते हैं कि हम लोगों ने वो गाइड्स वगैरह हमारे पास रहती हैं तो हम लोग उससे अर्थ पढ़ते हैं, वो अर्थ हमारे याद दिमाग में नहीं रहता है। बहुत सारी चीज़ें तो मैं भी आपको यहाँ पर लिखा हुआ देता हूँ, लेकिन मैं कहता हूँ कि जो मैं बोल रहा हूँ, सुनी हुई कहानी बहुत जल्दी याद होती है, तो आपको सुनी हुई कहानी को याद करना, ध्यान रखिएगा। पुस्तक से लिखी विद्या, पुस्तक की लिखी हुई विद्या तो हम लोग बहुत समय से याद कर रहे हैं, लेकिन भूल जाती है। पुस्तक से लिखी विद्या पर हस्ते गतम धनम और कार्यकाले समुत्पन्ने ना तद विद्या ना तद धनम। पुस्तक में लिखी हुई विद्या और दूसरों के हाथ में गया हुआ धन समय आने पर काम नहीं आता, परीक्षा हॉल में वो काम में नहीं आएगा। आपको, आप सुन करके जो आपके दिमाग में स्मरण होगा वही आपकी परीक्षा हॉल में काम में आएगा। ध्यान रखोगे तो किस किस से ये कथा क्रम का आपको क्रमानुसारण बना है, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में दें। वीडियो को लाइक करते रहें और शेयर करते रहें। आगे बढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद प्रसंग के अनुकूल हम लोग यहाँ उचित अर्थों को पढ़ेंगे। प्रसंग के अनुकूल, प्रसंगानुकूल समझ रहे हैं ना, मतलब एक ऐसा प्रसंग आएगा, एक ऐसा वाक्य आएगा, उसके अनुकूल आपको उसका अर्थ बताना है जो चार विकल्प में दिया होगा, चार विकल्पों में दिया होगा। यहाँ लिखा हुआ है यत्र देशे स्ववीर्यता भोगा भुक्ता। बोले यत्र देशे, बोले जिस देश में अपनी वीरता के पराक्रम के कारण भोग भोगा गया हो। तो यहाँ पर स्ववीर्यता का मतलब स्वधनेन, स्वकर्मणा, स्वपुत्रेण, स्वपराक्रमेण। स्ववीर्येण का मतलब होता है, स्ववीर्यता का मतलब अपने पराक्रम, अपनी वीरता के द्वारा। तो यहाँ पर एक शब्द दिया हुआ है, घा नंबर में आंसर दिया है। आप लोग जल्दी से अपना अर्थ दीजिएगा, आपके द्वारा क्या यहाँ पर अर्थ, उचित अर्थ निकल रहा है, जल्दी से। घा नंबर का आंसर इसका सही हो जाएगा, ठीक, इसका घा नंबर आंसर होगा सही। आगे चलेंगे हम लोग, प्रश्न क्रमांक हमारा एक के बाद प्रश्न क्रमांक दूसरा रहेगा। लिखा हुआ है अब्रह्मण्य, अब्रह्मण्य मम शिशु चोरेण अपहृता। अब्रह्मण्य, अब्रह्मण्य मेरा शिशु, मेरा शिशु, मेरा, मेरे, मेरे शिशु चोर के द्वारा अपहरण कर लिया गया, इस चोर के द्वारा अपहरण कर लिया गया है। अब ब्रह्मण्य अनुचितम और अब्रह्मण्य और ब्रह्माम और वहति। अब यहाँ पर भी प्रसंग के अनुसार आपको उचित अर्थ को देना है, तो अनुचित रूप से क्या हो जाएगा, अब ब्रह्मण्य का मतलब होगा अनुचित रूप से इसने मेरे शिशु को क्या कर लिया है, चुरा लिया है। उसने ये कहा था ना कि वंचितोयम वंचितोयम अब ब्रह्मण्य, अनुचित रूप से मैं ठगा गया हूं, अनुचित रूप से मैं ठगा गया हूं, पाठ में आया हुआ है अगर आपने ध्यान दिया हो तो। वहां पर आप ब्रह्मण्य रूप अनुचित, अनुचित बिना उचित, ध्यान रखें। प्रश्न क्रमांक दूसरे के बाद प्रश्न क्रमांक हम लोग तीसरे पर चलेंगे। लिखा है श्रूयताम मद वचा, श्रूयताम सुनो, मद वचा, मत मनः मम मान, ठीक। तो यहाँ पर बचा बच धातु है, बोलने के अर्थ में मद माने यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका मन होगा कि मत हो जाएगा कि मम होगा कि मान होगा कि श्रूयताम होगा, उचित अर्थ बताइए। तो ता के स्थान पर दा होना यहाँ पर हमारा क्या होता है, मम, मम बचा, श्रूयताम मम बचा, सुनो मेरी बात को सुनो, तो मम हो जाएगा, मम बचा, मद बचा की जगह उचित अर्थ क्या हो जाएगा यहाँ, मम हो जाएगा। षष्ठी विभक्ति का एक वचन है यहाँ मम। प्रश्न क्रमांक तीन के बाद हम लोग प्रश्न क्रमांक चार पर चलेंगे। लिखा हुआ है त्वदीय तुला मूषकई भक्षिता, तुम्हारी तराजू तो चूहों के द्वारा भक्षण कर ली गई, या तुम्हारी तराजू को चूहों के द्वारा खा लिया गया, खा ली गई। तो यहाँ भक्षिता शब्द खादिता हो जाएगा कि भक्षम, भक्ष्यम हो जाएगा कि खादितम कि भोजनम। जल्दी से मुझे बताएं यहां पर इसका उचित अर्थ क्या हो जाएगा, खादिता। भक्षण धातु है, यहाँ पर देखिए भक्षिता लिखा है तो खादिता हो जाएगा। बाकी भक्षम में भी हमारा खाने के लिए ही है, अर्थ के आधार पर भक्षिता खा ली गई, खा ली गई अर्थ हो जाएगा, ठीक। और आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक चार के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और लिखा हुआ है पर्याय पदानी विलोम पदानी, पर्याय पद और विलोम पदों को हमें पूरा करना है, पर्याय पद और विलोम पदों को पूरा करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर्याय पद दिए हुए हैं, पर्यायवाची लिखा हुआ है अधोलिखित पदानाम, अधोलिखित पदानाम पर्याय पदानी लिखत।
नीचे लिखे हुए पदों को, पदों के पर्याय पदानी माने पर्यायवाची पदों को लिखना है। पर्यायवाची पदों को हम कैसे लिखेंगे, मतलब एक समान अर्थ को देने वाले पदों को हम पर्याय पद कहते हैं। ठीक, यहाँ लिखा है सेन, सेना माना होता है बाज, मुस्कई माना होता है चूहा, पुत्रा माना होता है पुत्र, नदी माना होता है नदी। अब इनके पर्यायवाची आपको कैसे देना है, कितने हम कितनी चीजों से इनको कितने नामों से जान सकते हैं, वो आपको यहाँ देखो लिखा हुआ है सेन। बाज को हम किस किस नाम से जानते हैं, ससदिना, कपोतारी, बाजा। ठीक, तो ससदिना, ससदिना, कपोतारी, बाजा, ये सब बाज के रूप हैं। ध्यान रखिए, बाज को हम संस्कृत में तीन नामों से और जानते हैं, और चौथा हमारा सैन तो हो ही गया। मूसक को हम किस नाम से जानते हैं, मूसा के नाम से जानते हैं, और उन दूरह के नाम से, और मूसह के नाम से। ये स्त्रीवाची है, ये पुल्लिंगवाची है, ध्यान रखें। इसके बाद लिखा हुआ है पुत्रः, पुत्र को हम जानते हैं सुतः, तनयः, आत्मजः। सुतः, और अब ये पुल्लिंगवाची है, अगर यहीं पर सुता ऐसे लिख दिया जाए तो पुत्री हो जाएगी। तनया में यहाँ पर ऐसे लिख दिया जाए तो तनया हमारी पुत्री हो जाएगी, स्त्रीवाची। आत्मजा में आत्म जा, बड़ा जा कर दिया जाए तो पुत्री हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। तो बड़ा लग जाएगा तो वहां पर स्त्रीवाची हो जाएगा। नदी को सरिता, तटनी, तरंगणी, तरणी, ठीक, बहुत सारी है नदी को तो बहुत सारे नामों से हम लोग जानते हैं। ये हमारे पर्यायवाची। पर्यायवाची के बाद अब हम लोग चलेंगे विलोम पदों पर। किस पर चलेंगे? विलोम पदों पर। अब यहां देखेंगे आप, लिखा हुआ है का स्तंभे। क्या लिखा हुआ है? का स्तंभे लिखिता नाम पदानाम विलोम पदानी खा स्तंभे लिखताः तान यथा समक्षम योजित। का स्तंभ का मतलब होता है हमारा एक भाग का स्तंभ है और दूसरा लिखा हुआ है हमारा खा स्तंभ, ये हमारा दूसरा भाग है। और दोनों में इस स्तंभ में जो पद लिखे हुए हैं इन पदों के यहाँ पर विलोम पद लिखे हुए हैं, लेकिन वो सही नहीं लिखे। अब आपको क्या करना है, यथा समक्षम योजयत, उनको जो जिसका सही हो उसके साथ में मिलाना है, ध्यान रखना। तो उनके साथ में हम लोग मिलाएंगे, विलोम पद माने उल्टा, जस्ट विपरीत। तो इच्छन का क्या हो जाएगा, इच्छन का, इच्छन में आप अनिच्छन कर दो, आपकी इच्छा है, अनिच्छन माने नहीं है, नहीं है इच्छा। विहस्य का मतलब, अब मैं आपको बता रहा हूं आपके तरीके से, जब आपसे जो चीज नहीं बनती उसको छोड़ते जाओ, ठीक। अब यहां से देखना है कौन सा बन रहा है, ये सरल लग रहा है आपको दोष, तो दोष का मतलब होता है अवगुण, ठीक, तो गुण।
दोष का मतलब क्या होता है? जैसे बोले आपका दोष है, आपने गलती की है मतलब दोष, और आपने गलती नहीं की वो आपका गुण। तो दोषः गुणः। समर्थ में आप किसी कार्य को करने में सक्षम हैं, और जब आप सक्षम नहीं हैं, जब किसी कार्य को नहीं कर सकते हैं तो असमर्था हो जाएगा। ध्यान रखें। तो ये आपके तीन बन गए। अब आपको देखो सुचिरम आ गया। कभी कभी क्या होता है, हम लोग आमने सामने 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 वाले को हम लोग नहीं देखते हैं और इसको भी सोच लेते हैं ये गलत होगा। अब मैंने आपको देखिए जो पहले बन रहे थे आपसे उनको लगवा दिया, और जो बन रहे थे तो अब यहां से चिरम, सुचिरम, अचिरम, विहस्य, रुदित्वा। विहस्य का मतलब होता है प्रसन्नता, हंसना, और रुदित्वा का मतलब होता है रो करके, ठीक। और सुचिरम का मतलब होता है लंबे समय के बाद, और अचिरम का मतलब होता है कम समय के बाद। तो ये आपको इस प्रकार से मैच करना है। जल्दी से आप देख लीजिए यहां इसको देखें। इक्षण का मतलब अइक्षण, अनिक्षण, विहस्य का मतलब रुदित्वा, दोषा का मतलब गुणा, समर्था का मतलब असमर्था, और सुचिरम का मतलब अचिरम। इस प्रकार से आप अगर विलोम पदों को करेंगे, परीक्षा में भी आपको ध्यान से करना है, और जब भी आप पढ़ते हैं तो आपको इसी प्रकार से करना है। पहले जो जो बन रहे हैं उनको पहले मैच करिएगा, जो नहीं बन रहे हैं वो अपने आप आ जाएंगे आपके पास। ध्यान रखें। तो किस किस को आपको समझ में आ गया है जल्दी से मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में देते जाएं और लाइक करते जाइएगा। ठीक, आगे बढ़ूंगा मैं उसी के साथ। हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान रखें। लोह तुला नामक पाठ से हम लोगों ने इतने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को कर लिया है कि यहां से कोई भी प्रश्न आएगा हमसे सब बन जाएंगे। बनेंगे कि नहीं बनेंगे परीक्षा में? और जहां पर आपको समझ में ना आया हो वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, उसको मैं प्रयास करूंगा पूर्ण रूप से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ध्यान रखिएगा, आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आपका cbse Hindi medium हो, आप cbse इंग्लिश मीडियम से हो, और यूपी बोर्ड से, बिहार बोर्ड से, mp board से, कहीं से भी हो, भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा। निःशुल्क शिक्षा मतलब आपसे कोई रुपया पैसा नहीं लिया जाता। बस आप अगर चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाएं जिससे नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। और प्लेलिस्ट पर जाकर के आप किसी भी सब्जेक्ट को आप ओपन कर सकते हैं, आपको सीक्वेंस के साथ सारी चीज़ें मिलेंगी। ध्यान रखिएगा, हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम। और हाँ, मैं आपको जाते जाते एक और महत्वपूर्ण सूचना बताने जा रहा हूं कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत ही अच्छे तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में नोट्स तैयार करवाए गए। वो नोट्स आपकी परीक्षा में उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से जल्दी आप लोग संपर्क करिएगा। कहाँ मिलेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं उसी के नीचे आप जैसे ही जाएंगे तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी वहां पर आपको प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा और magnet brains hindi medium के साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।